हाँ तो हम लोग जो है बच्चों अब आपके कौम सर नेक्स्ट सॉलिशन का लेक्चर आपको बताने जा रहे हैं अब हम लोग यह पढ़ते हैं रिलेशन बिट्विन मोलल एलेवेशन कॉंस्टेंट एंड लेटेंट लेटेंट अपको पता है कि boiling के समय जब कोई liquid boil करते रहता है तो boiling के समय उस liquid का boiling का जब समय होता है तो boiling के टाइम में liquid vaporize करता है लिक्विट vaporize करता है तो उस समय उसको एक extra latent heat of vaporization चाहिए होता है और latent heat आप पढ़े हुए हो thermodynamics में और कहां पढ़े हो physics के heat chapter में heat and thermodynamics में और वहां ये पढ़े हुए हो कि एक गराम किसी भी liquid को उसके boiling point पर बिना temperature बढ़े state बदलने में जो heat लगता है उसे latent heat of vaporization करते हैं तो latent heat of vaporization जो है से relation kb का तो thermodynamics के relation है कि moral elevation constant characteristic है particular solvent का और हर solvent का moral elevation constant एक fix होता है ये ध्यान दिजेगा water का अपना value fix है अलकोहल का अपना fix है बेंजीन का अपना fix है पेट्रॉल डीजल सभी liquid का अपना एक moral elevation constant होता है वो उसका characteristic है वो उसका गून है उस liquid का ओ गून है ओ करेक्टर है ओ स्वभाव है किसका उस liquid का मोलल elevation constant और उस स्वभाव के तहट ओ लिक्वीट का boiling point बढ़ता है उसी के हिसाब से तो के भी जो है को का थर्मोडानेमिक रिलेशन दिया जाता है के भी इसकल टू आर टी बी स्कॉयर बाई थाउजन एल भी आर टी बी स्कॉयर बाई थाउजन एल भी हो गया latent heat of vaporization है टी बी स्कॉयर ये boiling temperature का स्कॉयर है आर हो गया क्या universal gas constant आप आर का भैलू कैलोरी में अगर रखना चाहो तो टू रख सकते हो सर्त यही है कि जब आर का भैलू कैलोरी में रखोगे तो लभी का भैलू भी कैलोरी में रहना चाहिए आर का भैलू जूल में रखोगे तो लभी का भैलू भी जूल में होना चाहिए यानि आर को जिस unit में रखोगे लभी का भी वही unit होना चाहिए यानि R and LV दोनों सेम यूनिट में रहेंगे ये अगर कैलोरी में तो ये भी कैलोरी में ये अगर आपको जूल में तो ये भी जूल में अब आगे देखिए न ये question आप देखिए तो आपको LV किसीज में दिया हुआ है 539.9 कैलोरीज पर ग्राम ठीक है? तो ये कैलोरी में है ना तो आप R का भैलू कैलोरी में ही put करोगे और R का भैलू कैलोरी में कितना होता है? 1.98 होता है जिसको लगभग हम लोग क्या कहते है? 2 लगभग 2 कहते हैं तो 2 रख दिये 2 TV square by 1000 LV अब 2 के 2 जो है क्या हो जाएगा? ये 1000 लिक्विट के solvent है, ये 1000 गराम है अगर 100 गराम solvent लेगा तो यहां 100 रखिएगा 1000 गराम लेगा तो यहां 1000 रखिएगा ठीक है? 10 गराम लेगा तो यहां 10 रखिएगा तो जितना गराम solvent लेगा उतना नीचे रखेंगे फिलहाल हम solvent कितना gram लिये हैं? 1000 लिये हैं, तो आप फिलहाल 1000 लिख दोगे, 1000, 2 TB square by 1000 LV, अब यह 1000 जाके यहाँ decimal में 0.002 TB square by LV हो जाएगा, अब TB जो होगा, वो boiling temperature दीजिएगा उस liquid का, जो Kelvin में होना चाहिए, जैसे water का case है, तो water का boiling point किस में रखिएगा? Kelvin में रखिएगा, किस में हैं? Kelvin में रखिएगा, Kelvin में water का boiling point कितना होगा? 373 Kelvin, 100 degree C होता है ना, तो 100 plus 273 is equal to 373 Kelvin हो जाएगा, ठीक है? जैसे एक ये question है, one mole आपका solute है, तो molar elevation constant हो गया, 1000 gram water है, तो उसका kb निकल जाएगा, kb is equal to, यही formula direct लगा देते हैं, यही लगा देते हैं, point zero zero two, tb के जगा क्या रखिएगा? Water का boiling temperature Kelvin में 373, 373 Kelvin का square, divided by latent heat of vaporization, 539.9, इसको calculate कीजिएगा, यह आपका आजाएगा, point 514, kb का value आगया, अब जो है, यह question है, RCM 46 number question है, RCM का 46 number question है, यह, तो इस तरह आप जो है, kb का value निकाल लिए, point zero zero two, into 373 का square, by 539.9, इस तरह आपका निकल गया, kb का value, किसका यह kb है भाई? यह water का kb है, तो water का kb यह है, यह constant होता है, आप तो जानते ही है, water के quality है, लगभग इसका value बताया जाता है, point five two, ठीक है न, तो near about आहीं गया है उसके, ठीक है, यह value constant होता है, अगर आपको याद है, तो अच्छा है, वैसे question सब में दिया रहता है, और उसका काम हो जाता है, ठीक, तो इस तरह इसका problem आप बनाते हैं, ठीक है, और देखिए, अब देखिए, हम लोग solution में एक relation देखने जा रहे हैं, आप, delta tb and delta p by p to naught, हम लोग अभी तक जो पढ़े, वो क्या पढ़े हैं, यह देख लीजे, हम लोग जो पढ़े हैं, वो यह पढ़े हैं, कि colligative properties के अंदर, relative lowering in vapor pressure, एक colligative property पढ़े हैं, दूसरी colligative property, osmotic pressure पढ़े हैं, और तिसरी colligative property, delta tb पढ़े हैं, तो अब हमारा delta tb का बाकी पिछले दोनों से relation हम बताए रहे हैं, डेल्टा tb का delta p by p2 not से relation, आपका relative lowering of vapor pressure से relation, और osmotic pressure से इसके जस्ट बात relation बताएंगे, तो delta p by p2 not is equal to यह क्या होगा, x1, delta p by p2 not क्या होगा, x1 होगा, और x1 जो होता है, यह mole fraction of solute होता है, x1 क्या है, mole fraction of solute, यानि relative lowering of vapor pressure will be equal to mole fraction of solute, अब mole fraction of solute को क्या करेंगे, delta p by p2 not is equal to x1 को क्या लिख सकते हो, आप n1 by n1 plus n2, n1 by n1 plus n2, यानि की mole fraction of solute, अब आप चुकी solution आपका, यह सारी colligative property हम लोग तब पढ़ते हैं, जबकि solution will be very very dilute, तो solution जब very very dilute होगा, तो वैसे case में n1 will be very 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 less than n2 होगा, n1 very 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 less than n2 आएगा, और ऐसे case में जब n1 बहुत बहुत छोटा है, किस से, n2 से, तो n1 को जब n2 में जोड़ेंगे, तो बड़े में छोटा जोड़ते समय क्या कर दिया जाता है, छोटे को neglect कर दिया जाता है, मान लिजे मेरा वजन आभी 50 kg है, मेरा वेट कितना है, 50 kg, आँ मान लिजे मेरे माथे पर से एक बाल जड़ गया, एजियूम किजिए कि पग गया है, वैसे अभी हमारा बाल काला है, ठीक है न, लेकिन एजियूम किजिए कि एक पग गया, ठीक है, तो कहोगे कि सर बढ़िया मजाग करते हैं ठीक है आपका वजन 50 kg था एक बाल आपका तूटके गिर गया तो आपका वजन कितना रह गया यही न तो आपका वजन 50 kg रह गया तो हम कहें कैसे क्या मेरे एक बाल का वजन 0 है बोलिए तो कहिएगा कि नहीं जीरो तो नहीं है लेकिन आपके सरीर के 50 kg के मास के कमपेरिजन में कमपेरिजन में तूलना में तूलना जब करेंगे सर तब वो जीरो हो जाएगा तो जब comparison होगा बड़े के साथ छोटे का तो छोटे को क्या कर दिया जाता है जीरो कर दिया जाता है जैसे माल लिजिए कि समुंदर में पानी है आप अपने घर से एक बाल्टी पानी लेके जाएए एक बाल्टी एकदम लबालब भर के हाँ एकदम पूरा लबालब भर के ले जाएएगा अले जाके समुंदर में डाल दीजिएगा अथ तब बोल ये समुंदर का लेबल इतना बढ़ जाएगा इतना? नहीं तो क्या इतना? नहीं तो कही होगा कि नहीं सर मजाक कर रहे हैं समुन्दर का level नहीं बड़ेगा इतने बड़े समुन्दर में एक बाल्टी पानी डालने से क्या होगा उट के मुह में जीरा तो वही बात है बाबू N1 बहुत बड़े N2 में जब आड़ होगा और solution अगर very very dilute है तो N1 neglect हो जाएगा तो delta P by P2 not is equal to N1 by N2 अब delta P by P2 not N1 by N2 के बराबर हो गया तो अब कोशिस ये कीजिए आप कि N1 by N2 हम ला दें N1 by N2 हम क्या कर दें? ला दें, कहां ला दें? Elevation in boiling point के जो है फर्मूला में Elevation in boiling point के फर्मूला में N1 by N2 ला दें यानि Elevation in boiling point delta TB is equal to KB W1 by M1 1000 by W2 ये फर्मूला है हमारा इसको फर्मूला को N1 by N2 में चेंज कीजिए N1 by N2 जैसे ही आपका आया तो वहां रख दीजेगा delta P by P2 not relation हो जाएगा सुनलिजे, इसमें जैसे N1 by N2 आया N1 by N2 के जग रखोगे delta P by P2 not और delta P by P2 not से delta TB के क्या मिल जाएगा relation क्योंकि here is delta TB already here is delta TB already here is delta TB already तो delta TB पहले से ही यहाँ उपस्थित है हाजीर है, present है तो वैसी इस्तिती में वैसी इस्तिती में आप क्या करेंगे कि यहाँ आप delta P by P2 not ला देंगे बस वहाँ delta TB है ही यहाँ N1 by N2 ला दिजिएगा N1 by N2 के जग क्या लिख दिजिएगा delta P by P2 not बस relation हो जाएगा तो अब N1 by N2 लाने के लिए आप प्रयास कीजिए तो W1 by M1 को आप क्या लिख सकते हैं यहाँ नीचे है W2 अगर W2 को M2 से डिवाइड कर दिया जाए अगर W2 को क्या किया जाए M2 से डिवाइड कर दिया जाए तो यह भी बन जाएगा आपका N2 अगर इसको M2 से डिवाइड कर देते हैं तो क्या बन जाएगा यह क्या बन जाएगा यह N2 बन जाएगा तो N2 से डिवाइड किजेगा तो M2 से मल्टिपलाई भी करना पड़ेगा तो कर लीजिए अब इसको तो N2 बन गया ना तो N1 by N2 आ गया न अब N1 by N2 आ गया जिससे डिवाइड किजेगा उसी से मल्टिपलाई करना पड़ेगा आप जानते हैं मैं तो यह अब तो N2 आ गया तो यह N1 by N2 आ गया अब N1 by N2 के जगा आप डेल्टा P by P2 नॉट तो रख सकते हैं ना if you know this and this then you can find out this यानि if you know relative lowering of vapor pressure and molecular weight of solvent then you can find out elevation in boiling point okay तो likewise now you are going to see another thing यह correlation आप लोग देख लिजये relation between delta Tb and pi pi मतलब osmotic pressure बोले भी थे elevation in boiling point का हम लोग अभी-अभी relative lowering of vapor pressure से relation देखे आप देख रहे हैं osmotic pressure से relation चुकि इसके पिछे वाले topic में pi b is equal to आप पढ़े थे n1 st इसलिए pi is equal to n1 by b st हो जाएगा अब n1 by b निकाल लिजे n1 by b निकाल लिजे n1 by b is equal to क्या हो जाएगा pi by st अब इस यह हो गया n1 by b is equal to pi by st हो गया हो गया ना अब देखिए आप दूसरा इस delta Tb में जाएए यह pi का काम कर लिए delta Tb वाले equation kb is equal to w1 by m1 1000 divided by w2 इसको हम लोग अब change कर देंगे n1 by b में और n1 by b के जगा पूट कर देंगे pi by st n1 by b के जगा क्या पूट कर देंगे pi by st है ना तो पूट कर देंगे अब delta Tb is equal to kb w1 by m1 के जगा क्या हो जाएगा n1 into 1000 यह w2 weight of solvent है और weight of solvent अगर solution भेरी भेरी dilute है ध्यान से सुनियेगा भेरी भेरी dilute और भेरी भेरी dilute का density 1.00001 होता है अगर solution भेरी भेरी dilute है तो तो वैसे solution का volume को density से multiply किजिएगा तो weight of solvent आपको मिल जाएगा क्या मिल जाएगा लगभग weight of solvent मिल जाएगा तो जैसे ही solution का volume को density से multiply किजिएगा तो weight of solvent मिल जाएगा क्योंकि solution is very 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 dilute और very dilute के लिए यह case लागू हो जाता है weight of solvent becomes equal to volume of solution into density अब आप now putting it अब इसको put करेंगे अब इसको put करने में क्या होगा delta tb is equal to kb n1 by v into thousand by d delta tb is equal to kb n1 by v into thousand by d ठेक और n1 by v के जगा n1 by v के जगा pi by st put हो जाएगा क्या put हो जाएगा? pi by st तो यह relation आगया delta tb is equal to kb into thousand by d into pi by st तो pi जानते हैं temperature density जानते हैं तो delta tb निकल जाएगा तो इस relation से भी निकाल सकते हैं अगर ऐसा question रहा कि osmotic pressure रहा, temperature और density रहा तो आप delta tb निकाल सकते हो सर्त यही है कि solution very very dilute होना चाहिए और dilute solution की density बहुत छोटी होती है याद रखना dilute solution की density बहुत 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 कम it will be very near to the one in case of water solution अब elevation in boiling point का measurement कैसे होता है? तो elevation in boiling point का measurement जो है lens, burger, walker method से किया जाता है या दूसरा तरीका है quartrells method से होता है या तीसरा तरीका है backmanan thermometer से होता है यानि कि अगर हम लोगों को elevation in boiling point मेजर करना है किसी भी solution का जैसे आप 1 kg पानी लेकर आउ उसमें 50 gram sugar डाल दिये आप कहें कि इसका elevation in boiling point कितना होगा कैसे पता चलेगा तो backman thermometer में डाल दिजे उस solution को वो बता देगा elevation in boiling point और कोई आपका काम में या फिर quartrells method से निकालिए या lansberger walker method से निकालिए तो इसमें से कोई भी method लगा के आप जो है निकाल सकते हो तो elevation in boiling point जो आप पढ़े formula पढ़े हैं elevation in क्या चीज का boiling point का तो elevation in boiling point का आपका जो formula है इस formula के help से आप क्या कर सकते हो problem बना सकते हो numerical बना सकते हो ठीक है numerical और problems बहुत सारे आप इस formula के बल पे deal कर सकते हो ठीक है तो अब हम लोग एक problem देख लेते हैं जो जे इमेन में पुछा हुआ है ठीक है subjective question जो मैं advance में पुछता था पाले ओ subjective question आप देख लिजे देखिए ये elevation in boiling point से related question है ये 2004 advance यानि की मेन जब subjective question पूछता था उस समय ये question पूछा गया था ठीक है IIT में तो ये question है क्या पूछ रहा है क्या कह रहा है तो ये question है ये benzoic acid है ये कौन सा acid है benzoic acid इस acid को जो है अलग-अलग दो solvent में डाला जा रहा है देखिए ये यहां डाला गया 100 gram 100 gram solvent solvent का नाम है acetone CH3 CO CH3 100 gram यहां solvent है ये है जिसका आपको delta tb दे दिया tb1 0.17 and kb दे दिया 1.7 ठीक है और दूसरा एक solution है किसका benzeen का side benzeen C6 H6 ठीक है ये इसमें भी W2 इसमें भी वजन कितना है 100 gram लेकिन इसका delta tb2 कितना है 0.13 और kb इसका है 2.6 2.6 ठीक है तो इस तरह से जो है ये दोनों की स्थितियां ये दोनों की का concept है इसका और इसका अब ये कहा जा रहा है कि इन दोनों में मॉलेकुलर वेट निका लिए यानि इसमें निका लिए वही चीज ड़ा रहा है इसमें भी 1.22 ग्राम और इसमें भी 1.22 ग्राम बेंजोइक एसिट का इसमें 1.22 gram बेंजोइक एसिट का इसमें भी 1.22 gram तो दोनों में तो बन्जोइक एसिट सेम है उसका सेम ही अमाउन डाला जा रहा है और दोनों का अलेवेसन इन बॉइलिंग पॉइंट और केवी का भैवी माईलू डिफरेंट है जिससे दोनों में molecular weight का क्या difference आएगा तो आना तो नहीं चाहिए लेकिन अगर आएगा तो कुछ गड़बड है तो उसी गड़बड़ी के लिए कहता कि find out molecular weight of this तो भाईया इसका molecular weight तो आप जोड़ के निकाल सकते हैं 120 आता है add किजिए 122 आता है अउतना ही आना चाहिए और अब दोनों में same ही आना चाहिए लेकिन अगर same नहीं आता है तो कुछ गड़बड़ है तो in both the cases कहता है कि find out molecular weight of benzoic acid in both the cases दोनों case में अलग-अलग molecular weight निकालिए जब निकाल जा तो interpret the result result को interpret कीजिए दोनों में अगर same आ गया तो interpret कीजिए दोनों में different आ गया तब भी interpret कीजिए तो चलिए case 1 में देखा जाए case 1 में delta tv 1 is equal to kv w1 by m1 into 1000 by w2 kv का value कितना है kv पहला case में 0.17 नहीं 1.7 kv का value है 1.7 into w1 है 1.22 m1 आपको निकालना है into यह 100 है आई यह 1000 है तो फाइनली यह हो गया delta tv का value put कर दीजे यहां कितना delta tv है 0.17 यह 1.7 यह 1.7 यह 2.0 कट आई है कम से कम 12.2 by m1 अब m1 is equal to आपका आ गया कितना आ गया 1.7 यह इस से कटा दीजे ठीक है तो यह कितना आ जाएगा यह लग भग आ जाएगा 10 और तब m1 is equal to 122 आगया m1 is equal to कितना आ गया 122 molecular weight इस में दूसरा case में put कर दीजे दूसरे case में जो है put कर दीजे कितना दूसरे case में आप put कर दीजे delta tv का value delta tv का value पूट कीजे direct ही बना लीजे 0.13 is equal to 2.6 to 1.22 into 1000 बाई क्या चीज नीचे क्या होगा m1 निकालना है और into 100 यह 2 0 कटा यह यह इस से कटेगा तो 20 आ जाएगा 1 0 ले लेगा m1 is equal to कितना आ गया 244 यहां m1 आगया 122 और यहां m1 आगया 244 इसका मतलब क्या है कि इस मॉलेकुलर वेट का यह मॉलेकुलर वेट डबल आ रहा है डबल आया ना तो डबल आना क्या सो कर रहा है क्या इंडिकेट कर रहा है कि इसमें जब यह डाला जा रहा तो इसका मॉलेकुलर वेट डबल हो जा रहा है इसमें जितना molecular weight है इसका double इसमें हो जा रहा है, इसका मतलब dimerize कर जा रहा है, यानि कि C6H5COOHol2 हो जा रहा है, dimer बन जा रहा है, क्या बन जा रहा है, dimer इसमें बन जा रहा है, इसमें क्या बन जा रहा, dimer, तो इसका molecular weight 122, इसका molecular weight 122, तो इसका molecular weight 124 हो जाएगा, तो in benzene, acetone is dimerized, क्या लिखिएगा, in benzene, acetone is dimerized, in benzene, in benzene, sorry, benzoic acid, benzoic acid dimerized, whereas, in acetone, it is monomer, it is monomer, मतला, acetone में ये monomer के form में रहता है, जबकि benzene में ये dimerized हो जाता है, यानि दो molecule एक दूसरे से क्या कर जाते हैं, सड जाते हैं, hydrogen bond के सहारे, आपको ये भी पता है, कि कैसे dimerization होता है, hydrogen bond के सहारे, जो है, dimerize कर जाते हैं, ठीक है न, dimerization कैसे होता है, आपको पता है, C6, H5, C double bond O, O, H, ठीक है, C6, H5, C single bond O, H, double bond O, इसपे minus delta, इसपे plus delta, minus delta, plus delta, ये ही hydrogen bond के सहारे, ये क्या हो गया, H bond, और ये ही हो गया, dimerize, ये ही dimer है, इसी को कहते हैं, dimer, ठीक है न, तो इस तरह से, ये question बना, और ये आप समझे, इस तरह question बनाया जाता है, ये हुआ हम लोगों का समाप्ट, elevation in boiling point, अब हम लोग last topic पढ़ेंगे, और last जो है, qualitative property पढ़ेंगे, depression in freezing point, next lecture में, okay, see you again.